सो हेलो प्यारे बच्चों, जो मैंने आपसे वादा किया था वो मैं पूरा कर रहा हूँ। मैंने कहा था आपको Mechanics का मैं स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। तो अभी मैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके स्टार्ट कर रहा हूँ, but also I am going to do from very basic, मतलब सबसे बेसिक टॉपिक से हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। पूरा Mechanics, जितने बच्चे इलेवन ट्वेल्थ वाले हैं बहुत ध्यान से ये सब चीज़ों को देखें। प्लस जो मैं शॉर्ट्स निकाल रहा हूँ उसमें कई सारे मैं बढ़िया बढ़िया पॉस्टुलेट्स और बढ़िया बढ़िया थ्योरम या पैराडॉक्स सिखाता रहूँगा इनके साथ ही, so that you will have the knowledge कि भैया सर मैंने ये तो चीज़ सीखी सीखी, पर प्रैक्टिकली कैसे लग रही है वो भी सीखेंगे, दोनों चीज़ सीखनी है। और इसमें तो बहुत सारे प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट है। अभी तो I am going to show you like what I created for you, कि मैंने कितनी मेहनत करके आपके लिए क्या क्या लेक्चर्स बनाए हैं, एंड जो हमारी पूरी टीम है वो कितनी मेहनत कर रही है आप लोगों के लिए, ये तो अभी देखेंगे इस वाले लेक्चर में, बट प्रैक्टिकली भी इन सब चीज़ों को ज़रूर लगाएंगे, ठीक है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो Mechanics का सबसे इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है that is friction. मतलब अभी मैं अगर, अ, जेई के हिसाब से बात करूँ, प्रीवियस नाइन ईयर में Mechanics के अंदर अगर कोई पोर्शन जो सबसे ज़्यादा मार्क्स का आया, चाहे जेई एडवांस लो या जेई मेंस लो, उस वो आया Friction से। और उसमें आपको Friction में ये Static और Limiting Friction और इसके आगे थोड़ा सा Kinetic Friction भी आता है, वो एक बार क्लियर हो जाएगा, then you can solve any type of problem. तो आज तो एक बेसिक देखेंगे, कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, लेकिन इसका एक एडवांस लेवल भी है, उसको भी सीखेंगे, उसमें भी मज़ा आएगा देख के भैया क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, वो थोड़े लॉजिक हमें थोड़े अच्छे से क्रिएट करने पड़ेंगे। तो let's start. Basically will start with the concept of friction. What is friction, why the friction is very important, what is the friction is going to do, ठीक है, Friction क्या क्या करता है आपके लिए, क्या क्या काम करेगा Friction, ठीक है, एक बार वो देख लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है Friction के लिए, वो एक कुछ कॉन्सेप्ट है वो देख लो, प्लस कुछ एसेट्स बनाए so that you will get to know कि सर इसको अगर मैं इस तरह से इमेजिन करूँ तो कैसा लगेगा, लेकिन अगर मैं आपको प्ले करके दिखाऊं कि भैया ये चीज़ होती कैसे है रियल में देखो ना, तब जाके मजा आता है। तो Friction की डेफिनेशन ये है, friction is defined as the resistance, ठीक है, friction is basically a resistance. आपकी लाइफ में भी जो रेजिस्टेंस है उनको आप Friction ही कह सकते हो। हाउ टू ओवरकम दैट ये भी मैं आपको बताता हूँ। Friction तब तक ही बड़ा होता है और भारी लगता है जब तक बॉडी मोशन में नहीं आती। एक बार बॉडी मोशन में आती है, you can actually overcome the friction and friction get decrease also. मतलब लाइफ में भी अगर आप कोई चीज़ को मोशन में लिया, मतलब आपको शुरू शुरू में बड़ी मुश्किल होगी तैयारी में, शुरू शुरू में बड़ा Friction आता है, शुरू शुरू में इनर्शिया भी होता है, इनर्शिया भी अभी हम टॉपिक पढ़ेंगे। मतलब आप वैसे उसी स्टेट में रहना चाहते हो जिस स्टेट में आप पहले जी रहे थे लाइफ में, बट जब आप एक बार मोशन में आते हो, बॉडी एक बार मोशन में आती है, एक बार आपने इनर्शिया कैप्चर कर लेते हो कि आपको हमेशा आगे ही बढ़ना आगे ही बढ़ना है, देन आप रुक नहीं सकते, then you are going to, मतलब आप फिर उस, आपको उसकी आदत हो जाती है सक्सेस पाने की। तो सेम कहानी यहाँ Friction की भी है।
Friction है क्या? Friction is defined as the resistance offered by the surfaces. ध्यान से सुनना, दोनों सरफेस पे आता है, ऐसा नहीं दो सरफेस के बीच Friction है तो सिर्फ हम मोस्टली कई लोगों के दिमाग में रहता है सर ऊपर वाले में Friction, नहीं, रिलेटिव है। ये नीचे वाले सरफेस को Friction देगा, नीचे वाला सरफेस ऊपर वाले सरफेस को Friction देता है। That are in contact when they are try to move past each other, और you can say, अगर मैं बहुत टेक्निकल लैंग्वेज में लिखूं तो मैं बोलूंगा रिलेटिव मोशन, ठीक है। इसको अगर मैं टेक्निकल लैंग्वेज में बोलूं तो बोलते हैं रिलेटिव मोशन। और इस वर्ड को दिमाग में रख लेना, बिकॉज रिलेटिव मोशन का अलग से भी कॉन्सेप्ट हम देखेंगे। समझ में आ गया नहीं आ गया? अलग से भी कॉन्सेप्ट देखेंगे, अलग भी इस कॉन्सेप्ट को सीखेंगे, दोनों चीजों को। क्लियर है? ठीक है। सो रिलेटिव मोशन होता क्या है? Whenever there is a motion between any two bodies, अब समझना, एक मेरा ये हैंड है, एक मेरा ये हैंड है, इनको दो सरफेस मान लो। अगर ये मोशन ले रहा है तो रिलेटिवली इसके अलग मोशन में, बिल्कुल ये Static है, ये मोशन ले रहा है, ये रिलेटिव मोशन है, बिल्कुल रिलेटिव मोशन है सर, इसमें Friction आएगा, बिल्कुल आएगा। अगर नीचे का सरफेस मूव कर गया, ये यही Static है, तो ये रिलेटिव मोशन है, बिल्कुल सर ये भी रिलेटिव मोशन है। सर अगर ये दोनों ही सेम वेलोसिटी से मूव कर गए, ये अरे तब नहीं है सर, इन दोनों के बीच में तब रिलेटिव मोशन नहीं है। इसका मतलब है अगर दोनों ऑब्जेक्ट एक जैसे ही मूव कर रहे हैं तो इनके बीच में Friction नहीं है, या दोनों एक ही जगह Static पड़े हुए हैं तो इनके बीच में कोई Friction है, तब भी इनके बीच में Friction नहीं है। ये चीज समझ में आ गई, काम खत्म। मैं आपको चार एग्जाम्पल बता दिए, इन चार से बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर होता है रिलेटिव मोशन क्या होता है, और अगर ये है तो Friction आएगा, दैट्स इट। अब इसको देखते हैं प्रैक्टिकली, तो प्रैक्टिकली चेक कर लेते हैं, ठीक है। अब मैं आपको दो सरफेस लेके आया, एक ये प्लैंक है, दो बॉडी है, एक छोटा प्लैंक एक बड़ा प्लैंक है। और डिटेल में इसको समझाने के लिए सर इनके बीच में हो क्या रहा है, मैं इनका माइक्रोस्कोपिक नेचर ले आया। मतलब कई बार दो सरफेस ऐसे लगते हैं कि बहुत स्मूथ है, बट स्टिल उनके बीच में Friction है। वो उसके माइक्रो, यहाँ पर माइक्रोस्कोपिक जाओगे तो इस तरह के बॉडी पार्टिकल दिखते हैं, ये बात फैक्ट है, ठीक है। तब जाके आपको बॉडी पार्टिकल दिखते हैं। तो क्योंकि वो चीज़ हमारे नेकेड आई से नहीं दिखती है, इसलिए व्हाट आई क्रिएट, आप ये इमेजिन करना कि मैंने यहाँ से बहुत छोटा सा पार्टिकल लिया, यहाँ से बहुत छोटा सरफेस उठाया, उसको थोड़ा बड़ा करके दिखा दिया, यहाँ से इस सरफेस से छोटा सा पार्ट उठाया, उसको बड़ा करके दिखा दिया। That's it, this is the microscopic nature, ताकि आपको दोनों पैरेलली दिखे एक साथ, और तभी मजा आता है। मतलब कॉन्सेप्ट ये, मजा कब आता है? मजा तब आता है जब मैं माइक्रोस्कोपिक नेचर भी साथ में देख लूं। तो माइक्रोस्कोपिक का थोड़ा स्केल बढ़ा दिया। आप समझ लो कि मैंने बड़ा चिंदा सा पार्टिकल यहाँ से, एकदम छोटू सा पार्टिकल यहाँ से उठाया है, इतना बड़ा नहीं, बहुत छोटा सा, और यहाँ से भी बहुत छोटा सा पार्टिकल यहाँ से उठाया, दोनों पार्टिकल को यहाँ लगा दिया। अब देखते हैं भाई होगा क्या, लेट्स सी, ठीक है, देखते हैं, प्ले करते हैं। सो सो मैंने इसको प्ले किया तो मुझे फील हुआ कि अगर ये दोनों सरफेस, अगर ये यहाँ से ब्लॉक यहाँ से यहाँ जा रहा है, यहाँ से यहाँ जा रहा है, माइक्रोस्कोपिक नेचर में अगर आप इसको देखोगे, दोबारा प्ले करके दिखा रहा हूँ, तो इसको बहुत डिफिकल्टी होती है।
क्या यही वो रीजन है Friction का जिसकी वजह से कुछ आवाजें आती है? यस। अब आप ये एक्सपेरिमेंट घर पे जाके करो, कोई भी बॉक्स रखो, उसको खिसकाने का ट्राई करना, अगर वो खिसक रहा है ना तो आपको दो चीजें दिखाई देंगी, एक तो बॉक्स का सरफेस या तो जमीन पे या जमीन के सरफेस बॉक्स पे, और उस पर पिटाई हो सकती है, इसकी मैं गारंटी नहीं लेता हूं, लेकिन इनमें से कोई एक चीज होगी और आवाज आएगी आपको। ज्यादा तेज खिसकाओगे तो आप अगर फर्श को, मतलब जो ग्राउंड जो आपका फ्लोर है उसको जब टच करोगे तो थोड़ा हीट भी दिखाई देगा, और ऐसा भी हो सकता है कुछ पार्टिकल टूट जाए। मतलब जब ये इधर प्ले हो रहा था, ये वाला पार्ट इधर इधर देखना माइक्रोस्कोपिक नेचर में, जब ये प्ले हो रहेंगे, ये प्ले होंगे तो आपको ये दिखेगा कि सर ये टूट भी सकते हैं, मतलब इनके जो ऊपर की बाउंड्री है वो टूट भी सकती है। ये माइक्रोस्कोपिक नेचर में होता है। दैट इज अ ब्यूटी भैया। कोई भी दो, और मैं ट्राई करूंगा इसके एक्सपेरिमेंट करने का, बट अगर मैं माइक्रोस्कोपिक नेचर पे गया और दो बॉडी को साथ में रखा और उस खिसकाने का ट्राई किया ना, इनके बीच में जो हीट जनरेट होती है, जो आवाजें आती हैं, आपको साउंड सुनाई देती है स्क्रैच की, और जो इनकी बॉडी टूट जाती है, ऊपर के सरफेस टूट जाता है। कई बार आपने देखा होगा कि फ्लोर पे, टाइल्स पे, पहले के टाइम पे, मतलब शायद आप लोगों ने नहीं, पर from a defence family, so हम लोगों के ट्रांसफर बहुत होते रहते थे, तो हम जैसे जो हमारे बॉक्स होते थे उस समय कंटेनर टाइप होते थे, लाइक प्रॉपर स्टील के बनाए जाते थे, जिसको डिज़ाइन अच्छा नहीं किया था तो ऑब्वियसली ख़राब ही होते थे, तो उसको खिसकाते थे, कई बार फ्लोर में स्क्रैच आ जाता था। पिटाई होना अलग कहानी है, स्क्रैच फिर फ्लोर पे आया उसके बाद कहाँ कहाँ आता है वो बात की कहानी, लेकिन वैसे कॉन्सेप्चुअली जब वो फ्लोर पे आता था तो मैं देखा फ्लोर टूट जाता था। तो वो टूटने का रीजन क्या था, और वो ऊपर ऊपर के सरफेस टूटते थे, वो ये था जो आप इसको देख पा रहे हो। अगर ये माइक्रोस्कोपिक नेचर पे मैं इसको फिनिश कर दूं, उसको हम कहते हैं नैनो फिनिश, तो आपको नैनो कोटिंग समझ में आ जाएगी। जब भी हम गाड़ी पे नैनो कोट सुना होता है, नैनो कोट करवा ली किसी ने, नैनो कोट करवा ली गाड़ी पे, या नैनो कोट हो गई किसी पेन पे, इस पे डस्ट ही नहीं आता, इस पे पानी डालो पानी नीचे पकता। क्यों नीचे पकता? क्योंकि ये सारी चीजें नैनो लेवल पे आप काट चुके हो, एकदम प्लेन कर दिया। और जब आप चीजों को प्लेन कर नैनो लेवल पे, तो कोई भी उस पर पानी पार्टिकल नहीं चिपक पाता, बिकॉज Friction ही खत्म कर देते हो आप, ऑलमोस्ट जीरो नहीं होता, ऑलमोस्ट खत्म होता है। अब भैया इसको माइक्रोस्कोपिक नेचर में देखो, अगर एक बंदा बहुत ही रफ सरफेस है, इस पे ट्राई करे कि भाई किसी बॉक्स को खिसकाने का, तो होगा क्या? लेट्स प्ले, देखते हैं भैया उसकी जान निकल जाएगी, वो खिसकेगा नहीं, वो मर जाएगा, खिसकेगा नहीं, क्योंकि उसको एक रेजिस्टेंस मिल रहा है यहाँ से Friction. अब इसको डिटेल में जानते हैं, तो इंट्रोडक्शन हो गया हमारा। To to understand this part कि भैया कितने टाइप के Friction होते हैं, वो मैंने यहाँ पर आपको दिखा दिया। There are two type of friction, one is static, one is kinetic. इन दोनों में डिफरेंस क्या है? कोई खास डिफरेंस नहीं है, बहुत सिंपल सा है।
Static friction वो Friction होता है जब बॉडी Static में होती है। इसका मतलब बॉडी मूव नहीं कर रही, जब तक बॉडी मूव नहीं कर रही, मतलब जो आपको पिछले वाला दिखाया था, एक बंदा खिसकाने का ट्राई कर रहा है बॉक्स को, बॉक्स मूव नहीं कर रहा। आपके साथ भी हुआ, कोई चीज खिसका रहे हो, खिसक नहीं रही, उस पर खिसक नहीं रही तब भी Friction है, बिल्कुल अपोज हो रहा है, तभी तो नहीं खिसक रहा। अगर कोई अपोजिशन नहीं होता तो मैं अगर कितना भी भारी बॉक्स है उसको टच भी करूँ वो भाग जाएगा वो तो। वो क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि वो because of static friction. So when surfaces are rest but there is a tendency for relative motion, मतलब एक टेंडेंसी है, और टेंडेंसी वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है, मतलब रिलेटिव मोशन की अब टेंडेंसी है पर वो मोशन में नहीं है, तो Friction जो आता है उसको हम कहते हैं Static friction. और इसकी बड़ी यूनिकनेस है, ये वेरी भी करता है, अब इसको दिखाता हूँ कैसे वेरी करेगा। और दूसरा पार्ट है आपका Kinetic friction. अब what is kinetic friction? Kinetic friction कब आता है? वर्ड काइनेटिक से क्लियर है, इसको डायनेमिक Friction भी कुछ लोग बोलते हैं। डायनेमिक मतलब जब बॉडी मोशन में आ जाती है। अब बताओ बॉडी मोशन में आ गई, when the surfaces are in relative motion, जब भी कोई भी मोशन की बात होती है तो हम कौन सी जगह पहुंच जाते हैं? डायनेमिक्स में। डायनेमिक्स में दो चीजें होती है, काइनामेटिक्स और काइनेटिक। मैं आपको दिमाग में बसाने की बात कर रहा हूँ, काइनामेटिक और काइनेटिक। काइनामेटिक कोई भी वो स्टडी है जहां पर हम मास की बात नहीं करते, मतलब हम कोई फोर्सेस की बातें नहीं करते, बस मोशन की बात करते हैं। और काइनेटिक वो जगह है जहां पर हम मोशन के साथ साथ उसके मास मतलब फोर्सेस की बातें करते हैं। और Friction एक force है, अपोजिट force है, that's why kinetic friction. मैंने कई जगह देखा है लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं फिर वो काइनामेटिक Friction बोल देते हैं। अरे इसलिए बोलते हैं फंडामेंटल खराब है, याद करने का ट्राई कर रहा है, आप याद मत करने का ट्राई करो, आप उसको फील करो कि Kinetic friction ही क्यों बोलते हैं या डायनेमिक Friction ही क्यों बोलते हैं। लॉजिक उसके फंडामेंटल्स में है, जो आप शुरू में फंडामेंटल पढ़ते हो। तो ये दो तरह के, इसको देखते हैं कि कब आता है और इसको देखते हैं कब आता है और इसकी फीलिंग क्या है, ठीक है। फॉर that part मैंने यहाँ कुछ एसेट बनाए। मैं आपको बता दूं Static friction बेसिकली इसका फॉर्मूला आपने बहुत सुना होता है, कई लोगों ने जिन्होंने तैयारी थोड़ी सी करी हुई है, थोड़ा बहुत नॉलेज है, उनको बताओ Static friction का फॉर्मूला होता है frictional force is mu S into N. मतलब हम बोलते हैं सर Friction force, जो आपकी Friction force है वो म्यू एस इंटू एन है। लेकिन यहाँ पर एक चीज भूल जाते हैं कि भैया यहाँ ये लिखना बंद भूलना, sir that is F max, that is maximum static friction. This is not the frictional force, this is the maximum static frictional force. जो मैक्सिमम force होती है वो होती है mu S into N. Mu S is the coefficient of coefficient of friction. अच्छा ये एन क्यों आया? अब इस एन का आंसर आपको तभी मिल सकता है जब आप इसके फीलिंग में घुसोगे। अगर आप फीलिंग में घुस गए तो आपको ऐसा एन का आंसर मिलेगा जो आपने कहीं नहीं सुना होगा। हमने लॉ पढ़ लेते हैं sir, F is directly proportional to N, मतलब Friction नॉर्मल force के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, नॉर्मल force मतलब दो सरफेस के बीच का नॉर्मल force. सर इसका फीलिंग तो कभी कभी फील ही नहीं कर पाए थे, तो जरा इसको फीलिंग को फील करते हैं। तो उसके लिए भैया हमारे फंडामेंटल क्लास में फंडामेंटल पार्ट में जाते हैं। अब भैया बताओ अगर इस सरफेस को, इस सरफेस को इस सरफेस पे मैं जितना ज्यादा कंप्रेस करूंगा उतना उनके बीच में नॉर्मल फोर्स बढ़ेगी। और इनके टीथ को देखो, जितना मैं इस टीथ को, जितना मैं इस टीथ को फील करना, फील करना, अगर मैं इस यहां से जितनी ज्यादा फोर्स लगाऊंगा इन दोनों के बीच में, तो यहां पर नॉर्मल फोर्स उतनी इन दोनों के बीच में रिलेटिवली बढ़ जाएगी। और जितनी ज्यादा बढ़ेगी, क्या इन इसके टीथ और इसके टीथ, ध्यान से देखो, इन दोनों के टीथ क्या आपस में इंटरलॉकिंग को और बढ़ाएंगे? यस। और इंटरलॉकिंग मतलब दो टीथ की अब इंटरलॉकिंग जितनी, ये देखो ये इतनी है, और हो सकती है, और हो सकती है, और जितनी ज्यादा हो जाएगी इसको मूव करना आपस में उतना ही डिफिकल्ट हो जाएगा। और इसलिए friction force is directly proportional to normal force, ठीक है। और ये विदाउट दिस इमेजिनेशन आप सोच ही नहीं सकते थे कभी भी। इसलिए ये सब जो एसेट्स हैं they are very very important for those, specially for those people जो लोग सीरियस तैयारी करना चाह रहे हैं, ठीक है। प्लस आप भी थोड़ा अगर नॉलेज हो जाएगी तो कल आप किसी को बता भी पाओगे कि भाई सर मुझे ये पता है, ये वाली बातें पता है, तो ये वाली बातें पता होने के लिए तो मैंने आपको बता दिया भैया सर ये एफ मैक्स है, ये टोटल Friction force नहीं है सर, ये मैक्सिमम Friction force है, ठीक है। अब इसको फील करने के लिए, ठीक है, इस चीज़ को अंडरस्टैंड करने के लिए मैंने आपको यहाँ पर जो टर्म्स है वो तो बिल्कुल क्लियर कर दी, बट यहाँ पर एक एसेट डाल दिया। अब मैंने क्या किया भैया, अब सपोज तुम जैसा बंदा है, एक टैटू वैटू बना हुआ बढ़िया शर्ट है, उसने बोला बॉक्स खिसका दूंगा, रोडीज चल रहा है, लेट सपोज रोडीज चल रहा है। अब रोडीज चल रहा है, उसको बस एक लॉजिक क्लियर रखना है अपने दिमाग में कि वो बॉक्स को तभी हिला पाएगा जब वो इसकी मैक्सिमम वैल्यू को ओवरकम करेगा, उसके बिना नहीं कर सकता। जब तक तो वो मैक्सिमम वैल्यू को ओवरकम नहीं करता तब तक वो इस Friction को ओवरकम नहीं कर पाएगा। तो भैया इसके साथ शुरू हो जाते हैं, इसको बोलते हैं भाई खिसकाओ। तो let's play this part, play this beautiful animation. भैया वो बंदा लगा हुआ है, खिसक नहीं, इसने वन फोर्स लगाई Static friction, ये देखो यही ब्यूटी समझानी थी बस। वहां से applied force वन न्यूटन, तीन, दो न्यूटन, तीन न्यूटन, चार न्यूटन, पांच न्यूटन, जितनी में वो applied force लगाए जा रहा है Static friction वैसे ही one newton, two newton, check करो, इसने वन लगाया, टू लगाया, थ्री लगाया, सेम देखो एग्जैक्टली सेम चल रहा है, बॉक्स नहीं हिल रहा। इसका मतलब है whatever the applied force is there, the static friction force will be equal. Yes, the maximum value will be mu s into n. After that वो उसको रोक नहीं सकता। भैया अपोजिट फोर्स की एक मैक्सिमम वैल्यू है, उसके बाद वो उसे रोक नहीं सकता। इसका कहने का मतलब है, इस चीज को फील करना कि जब इसने वन न्यूटन का फोर्स लगाया, Friction भी आपको वन न्यूटन मिल जाएगा। लेट सपोज जो आपकी एफ मैक्स की वैल्यू है वो होती है mu s into N, static friction से म्यू एस इंटू एन से निकलती है। लेट सपोज वो सिक्स न्यूटन है, इसका मतलब है इससे ज्यादा Friction force नहीं लगा सकता अगर बॉडी को रोक के रखना चाहता है, Static रखना चाहता है। अब मैंने वन को क्या कर दिया, मैंने कहा सर वन को मैं टू न्यूटन कर देता हूं, तो Friction क्या बोलेगा, मैं भी वन को टू न्यूटन कर दूंगा पर इसका खिसकने नहीं दूंगा। ऐसा लॉजिकली क्यों होता है भाई? सिंपल सी बात है, अगर आप छह न्यूटन का force Friction से लगवा दोगे तो होगा क्या, जरा देखना। तुमने दो न्यूटन का बॉक्स पे force लगाया, Friction ने छह न्यूटन लगा दिया, Friction का force ज्यादा हो गया, बॉक्स तुम्हारे ऊपर चढ़ गया, ये बंदा रोडीज मर गया, मर नहीं गया, मतलब कहने का मतलब है बॉक्स के ऊपर चढ़ गया। अच्छा लगेगा तुम्हें? तो लॉजिक समझना, आप यहां पर बढ़ाओगे, आपने कर दिया चार न्यूटन, तो Friction भी यहां से कितना हो गया, चार न्यूटन। आपने बोला नहीं चार को पांच कर दूंगा तो पांच हो जाएगा इधर। कब तक होता रहेगा, कब तक होता रहेगा, कब तक होता रहेगा, कब तक होता रहेगा? ये तब तक होता रहेगा, तब तक होता रहेगा जब तक छह न्यूटन ना पहुंचो। जैसे ही ये सिक्स न्यूटन की force लगाता है, अगर ये लगाता तो, तो Friction छह होता, लेकिन इसके जस्ट बाद जैसे सिक्स से six point zero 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 one भी लगा देता, बॉक्स मूव हो जाता। आपने फील किया होगा बॉक्स एक कई बार ऐसा शायद फील किया हो, मेहनत मेहनत करी है लाइफ में तो फील किया होगा कि बॉक्स को खिसका रहे हैं या किसी अलमारी को खिसका रहे हैं, खिसक नहीं लेगी, जब खिसकी तो एकदम से खिसक गई, थोड़ी सी, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी। उसके बाद आप, क्योंकि वो आपसे डिस्टेंस ज़्यादा हो गई, आप उतनी force नहीं लगा पाए इसलिए रुक जाती है। पर जब खिसकी तो अचानक से थोड़ी खिसक गई। वो क्यों होता है? क्योंकि static friction ये मैक्सिमम वैल्यू होती है, उसके बाद सडनली ड्रॉप कर जाता है अगर बॉडी मोशन में आ गई तो। That's it, इतना ही गेम है। तो भैया ये ब्यूटीफुल एसेट की वजह से आप इसको सीख पाए। मैं इसको दोबारा चला के दिखा तो अगर दिमाग में बस जाए कि सर मैं वहां वन लगा रहा हूँ, यहाँ वन, वहाँ टू, तो यहाँ टू, वहाँ थ्री, यहाँ थ्री, वहाँ फोर, यहाँ यहाँ फोर, वहाँ फाइव, तो यहाँ फाइव। मतलब आप जहाँ जितना applied force लगा रहे हो उतना ही ग्राउंड उसको बॉक्स को दे रहा है, उतना ही static friction. But that maximum value will be mu S into N. वो मैक्सिमम आपको बताना चाहिए कि सर इससे ऊपर नहीं जा सकता, लेकिन आप जितना लगाते हो उतना ही लगाता है। ये कब तक होता है? जब तक बॉडी Static में है, ठीक है, that's the best part. अब पॉइंट याद है sir, what is the meaning of limiting friction value, जो मैंने अभी आपको पूरा समझाया है, वो है friction force may vary from zero to maximum value at which the motion just start, मतलब इस पॉइंट में मोशन स्टार्ट हो जाएगा। This maximum friction force is the limiting value of the static friction, जो मैंने अभी अभी आपको फॉर्मूले से बताया, एफ मैक्स उसकी वैल्यू है, उसको कहते हैं मैक्सिमम Static friction, या फिर उसका एक और नाम रखा गया लिमिटिंग वैल्यू ऑफ, या limiting static friction भी बोलते हैं, या limiting value of static friction, that is mu S into N. अब इसको देखने के लिए एक बार यहाँ पर हम इसी थोड़ा डिफरेंट एसेट, ये रोडीज नहीं, ये अपना घर का काम कर रहे हैं, उनका बॉक्स हमें खिसकाना ज़रूरी है, इसलिए मैं खिसका के दिखा रहा हूँ कि भैया अगर मैं इस एसेट को प्ले करता हूँ, जितनी force बढ़ा रहा हूँ इधर से static friction उतना बढ़ता है, लेकिन एक पॉइंट आएगा जब वो एक force के बियॉन्ड चले जाएंगे खिसक जाएगा।
भैया Limiting Friction जैसे ही आपका 10 न्यूटन है और आपने 10 से हल्की से भी ज्यादा लगा ली, ये बॉक्स खिसक गया था, मतलब उसके बियॉन्ड नहीं जाएगी। और जैसे ही उसके बियॉन्ड गया, मतलब आप जैसे Limiting Friction क्रॉस करते हो बॉडी मोशन में आ जाएगी, मतलब Static को क्रॉस कर जाएगी और किसमें आ जाएगी, काइनेटिक में। एक बार दोबारा चेक कर लो, वो लगाने का ट्राई कर रहा है, मेहनत कर रहा है, यहाँ से Friction force आई थी उसको अपोज करने के लिए, वो नहीं खिसक पा रहा, लेकिन जैसे ही उसने Limiting Friction को क्रॉस कर दिया, 10 न्यूटन दी सपोज, और आपने 10 से जैसी 10.001 हल्का सा भी ज्यादा लगा दिया, बॉक्स खिसक जाएगा। और बॉक्स खिसक गया तो बॉक्स किसमें आ गया, काइनेटिक, मतलब मोशन में आ गया, डायनेमिक में आ गया, काइनेटिक में आ गया। इसलिए उसके बाद जो Friction लगता है उसको बोलते हैं Kinetic friction, वो डिफरेंट हो जाता है। ठीक है, आई होप ये वाली चीज़ आपको बहुत क्लियर तरह से समझ में आई होगी, प्लस बंदे का स्ट्रगल भी समझ में आएगा और अपना भी स्ट्रगल आप Friction की हेल्प से इसको समझ सकते हो। बाकी आगे जाके मैं आपको दिखाऊंगा कि there is a difference between pull and push, मतलब किसको पुल करना ज़्यादा आसान है कंपेयर टू पुश करना। ये सब पुश कर रहे हैं, अगर वही बॉक्स को इधर खड़ा होके पुल करता वो आसान होता, क्यों होता उसके बारे में जानना है तो आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, पर बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट होता है वो, वो भी देख के मतलब फील होता है। अब बात आती है Kinetic friction की। Kinetic friction में जो coefficient of friction है म्यू एस नहीं होके वो म्यू एन हो जाता है, मतलब इसको बोलते हैं coefficient of kinetic friction. Normal force पे तो Friction हमेशा डिपेंड करेगा, दो सरफेस के बीच की नॉर्मल फोर्स पे तो हमेशा Friction डिपेंड करेगा, उसका तो कोई चांस ही नहीं। ठीक है, अब ये बंदा है, ये प्लेटफॉर्म है, ये Friction प्लेटफॉर्म बॉक्स को दे रहा है। अब आप उसको फील करना कि Kinetic friction क्या होता है। और एक और ब्यूटीफुल बात, Kinetic friction एक ऐसी वैल्यू होती है जो, जो लिमिटिंग वैल्यू है ना, Limiting Static friction, जो अभी पीछे वाले केस में दिखाया कि 10 न्यूटन जब चली चल, तो उसने Friction दिया maximum value mu S into N, इससे स्लाइटली कम होता है लेकिन हमेशा कांस्टेंट रहता है। लेट्स सी, मैंने यहाँ पर बॉक्स को हिलाने का ट्राई किया, ठीक है, मैंने इसको चांस दिया, बॉक्स हिला। तो जब वो हिला रहा है बॉक्स, तो आप ये देखना जब एक बार बॉक्स हिलने लग गया और आप उसको मूव कर रहे हो, आपको जो रेजिस्टेंस फील होती है, आपको जो रेजिस्टेंस फील होती है उसको एग्जैक्टली सेम होती है, मतलब वो कांस्टेंट हो जाती है। तो kinetic friction force most of the time आपको क्या मिलेगी, कांस्टेंट मिलेगी। ये मूव करने का जब भी ट्राई करेगा आप उसको फील करना, उसको फील करना, वो आपको सेम मिल रही है। और यही हमारे Friction की थ्योरी में बताया गया कि भाई ऐसा सेम होता है, पर एक थ्योरी में बताना और फिर उसको रियल में यहाँ दिखा देना कि भैया इस बंदे के साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ, स्ट्रगल इसका भी सेम था, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट। ठीक है, और ऐसे एसेट हम लोग आपकी लाइव वीडियो बनाने का ट्राई करेंगे। बंदा खिसका रहा है, ट्राई कर रहा है, वो खिसक रहा है, बट उसको जो रेजिस्टेंस फील हो रहा है ग्राउंड से वो ऑलमोस्ट सेम था। दैट्स वाई Kinetic friction की वैल्यू तो म्यू के इंटू एन होती है और वो कांस्टेंट रहती है, इसमें वेरी नहीं करता। लेकिन उसके लिए बस एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बॉडी और ग्राउंड के बीच में रिलेटिव मोशन हो।
और Static friction में टेंडेंसी ऑफ मोशन हो, टेंडेंसी ऑफ मोशन मतलब आप मोशन करने कर सकते हो, आपकी एक टेंडेंसी इधर जाने की उधर जाने की, बॉक्स को खिसकाने का ट्राई कर रहे हो, खिसक नहीं रहा। कब तक नहीं खिसक रहा? अपनी लिमिटिंग वैल्यू तक, लिमिटिंग Static friction वैल्यू तक, जिसको हम कहते हैं म्यू एस इंटू एन, या आपको ये भी कहते हैं मैक्सिमम Friction वैल्यू। भैया इसको पूरा कॉन्सेप्ट को बनाने के लिए हमने इसे ग्राफ में डेवलप कर दिया। यहाँ Friction force है, यहाँ आपकी applied force है। आप applied force जितना भी बढ़ा रहे हो Friction force उतनी आ रही है, और 45 डिग्री क्यों है? क्योंकि एग्जैक्टली बराबर आती है। और ये आपका जेई का क्वेश्चन भी है कि कितना एंगल होता है, ठीक है, नीट में भी पूछा हुआ है बेसिक। कब तक होती है? जब तक आप Static जोन में हो। Static जोन का कहने का मतलब क्या है? मतलब ये वाला जो आपका जोन है, यहां से लेकर यहां तक, इसको हम Static जोन कहते हैं। Static जोन का मतलब है कि बॉडी अभी मूव नहीं हो रही, और ये वाला जोन है इसको हम बोलते हैं काइनेटिक जोन, मतलब इस इस पॉइंट के बाद बॉडी मूव हो जाएगी, ठीक है। कब तक? जब तक आप खिसकाने का ट्राई करो तब तक Friction उतना ही आता है, लेकिन एक मैक्सिमम वैल्यू को टच करता है, ठीक है। और वो वैल्यू होती है आपकी म्यू एस इंटू एन, जिसको आप ये कहते हो Limiting Friction भी, या फिर कहते हैं हम स्लिपिंग इस पॉइंट के बाद शुरू हो जाएगी, इससे कम तो नहीं कोई चांस है। समझ में आ गया? तो this is the maximum value that you may have experience. और इसके बाद आप देखो ग्राफ में बिल्कुल क्लियरली दिख रहा है, ग्राफ की जो चीज़ें मैं हटा देता हूँ, लेकिन ग्राफ को और डिटेल में मैंने बता दिया। Just join us on Telegram, you will get the content. मैं आपको Physics के और नेक्स्ट लेवल चीज़ें लेके आऊँगा, डोंट वरी, इससे बहुत ज़्यादा अच्छे वाले। लेकिन जब हम काइनेटिक जोन में आए, एक बार बॉडी मोशन में आ गई, तो आपकी जो Friction की वैल्यू ज़रा चेक करना, Friction की वैल्यू ज़रा चेक करना, वो एक कांस्टेंट वैल्यू पे चली गई। इसका मतलब है अगर मैं यहाँ पर Friction की वैल्यू चेक करता हूँ तो वो एक कांस्टेंट वैल्यू चेंज नहीं हो रही, उसकी वैल्यू म्यू के इंटू एन है, वो स्लाइटली कम है compare to the maximum friction value, ठीक है। और दैट इज मोर इंपॉर्टेंट. मतलब आप Static जोन में पूरा पूरा देखो तो Friction उतना ही वैल्यू देता है जितनी आप applied force लगाते हो। Applied force आपकी जितनी वैल्यू बढ़ी, आपने एक न्यूटन, दो न्यूटन, तीन न्यूटन, पाँच न्यूटन, छः न्यूटन, पाँच दस न्यूटन तक आपने फोर्स लगाई, तब तक आपको Friction भी उतना ही एग्जैक्टली मिल रहा है। पर एक बार जैसे आपने कंप्लीट करी कॉन्सेप्ट को, जैसे ही आपने कंप्लीट करा, जैसे ही आपने इसको कंप्लीट किया, सडनली थोड़ा सा Friction हल्का सा कम हुआ। अब आप बॉडी पे कितनी भी फोर्स लगाते चलो, Friction की वैल्यू नहीं बदलेगी, Friction की वैल्यू फिक्स हो गई, ठीक है। This is the concept. What are the important point that we studied right now is first thing, friction force को in general term mu into N कहते हैं। बट जब हम Static जोन में होते हैं तो एक मैक्सिमम वैल्यू होती है which is also termed as limiting friction force, which is mu s into N, ठीक है।
Friction force का जो मैग्नीट्यूड है वो हमेशा नॉर्मल फोर्स के मैग्नीट्यूड पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, मतलब दोनों बीच के सरफेस के बीच का जो नॉर्मल फोर्स इस पे डिपेंडेंट होता है, ठीक है। Friction force is independent of the size of contact, this is the law of the friction. Size of area of the contact पे डिपेंड नहीं करता, उन दोनों बीच की सरफेस की इंटरलॉकिंग पे डिपेंड करता है। तो आप बहुत ज़्यादा सरफेस एरिया ले लो, कम ले लो, लेकिन अगर उनके बीच की इंटरलॉकिंग है किसी मोमेंट पे, क्योंकि नॉर्मल फोर्स आ गई, फॉर्मूला वाइज तो म्यू इंटू एन हो गया, म्यू फिक्स रहता है, कॉन्टैक्ट सरफेस एरिया पे डिपेंड नहीं करता, एन फिक्स हो गया क्योंकि वेट पूरा इन दोनों के बीच में ही रहेगा, ठीक है। It depend on the roughness of the surface only, कितना रफ है दोनों की सरफेसेस, ठीक है। इसको मैं छोटा कर देता हूँ पहले, ठीक है। The friction force is independent of the velocity of object. जो friction force है वो इंडिपेंडेंट है वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट पे, क्या ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी है इस, इस पे डिपेंड ही नहीं करता हूँ, ठीक है। हाँ, आप किसी बॉक्स को बहुत तेजी से ले जाते हो या बहुत स्लो ले जाते हो, इट डजेंट मैटर। तेज ले जाने के लिए आप, वन सेकेंड, तेज ले जाने के लिए आप बहुत ज़्यादा फोर्स अप्लाई करोगे, ठीक है। If you want to move that object very fast you need to apply a huge amount of force, but the, the, the kinetic friction is always remain constant. उसको कोई फर्क नहीं पड़ता आप किस वेलोसिटी से जा रहे हो। These are the most important point. And mu के मतलब काइनेटिक जोन का Friction का जो म्यू है वो हमेशा Static जोन का जो म्यू एस है coefficient of friction उससे हमेशा कम होगा, ऑलवेज। ये वर्ड हमेशा ध्यान रखना, mu K is always less than mu S. यहाँ लेस ही लिखा है, मैं आपको बता रहा हूँ, अपने नोट्स में जब लिखोगे तो ऑलवेज, ठीक है। But I provide you the hand written notes also, ठीक है। So the direction of the friction force, अब इसको समझने का पॉइंट आता है, how to understand the direction of the friction force. मैंने अभी आपको बताया दो बॉडी के बीच में रिलेटिव मोशन होना चाहिए। अब what is the importance of relative motion, मतलब अगर एक बी ब्लॉक है एक पी ब्लॉक है, मैंने थोड़ा कॉम्प्लिकेट करने के लिए, बिकॉज इस तरह के प्रॉब्लम बहुत आते हैं, ठीक है, बहुत सारे प्रॉब्लम आपके आईआईटी के एग्जाम में मिल जाते हैं, आपके नीट के एग्जाम में मिल जाते हैं, या अपनी स्टेट इंजीनियरिंग जब भी आप एग्जाम देते हो वहाँ भी बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन मिल जाते हैं जब दोनों बॉडी में मोशन हो। देखो दोनों बॉडी मोशन होना बहुत ज़रूरी है, बट इनके बीच में रिलेटिव मोशन होना ज़रूरी है। इसका मतलब अगर ये वी से जा रहा है तो ये टू वी या जीरो पे हो, जीरो मतलब रेस्ट पे हो, टू वी मतलब इससे ज़्यादा जाए। अगर ऐसा कभी भी होगा कि ये भी खिसक रहा है और ये भी खिसक रहा है, मतलब ये ज़्यादा तेज खिसक रहा है, इसका मतलब इन दोनों के बीच में क्या आ गया, इन सरफेस पे आ गया रिलेटिव मोशन आ गया। दैट्स इट, बस यही समझाने का पॉइंट था, ठीक है। और अगर रिलेटिव मोशन आ गया तो भैया डायरेक्शन ऑफ Friction force को पहचानने का सबसे अच्छा तरीका क्या है दुनिया में, इस पूरी दुनिया में सबसे अच्छा तरीका क्या है, आपको सिर्फ उससे ये पूछना है किधर। अगर ये बॉडी ने इससे पूछ लिया अपने रिलेटिव में किधर, और इसने बता दिया भाई मैं तो आगे जा रहा हूं, बस खत्म, इस पर Friction जिधर भी जा रहा है उसके अपोजिट लग जाएगा, दैट्स इट, खत्म।
आपको क्या पूछना है, किधर। अब जैसे मैं आपको इससे पूछता हूं, अगर पी बॉडी बी से पूछती है किधर, तो पी बॉडी आगे ज्यादा तेज जा रही है, तो पी बॉडी को बी बॉडी क्या जाती है कि पीछे, तो बी बॉडी बोलेगा तुम्हारे रिलेटिव में मैं पीछे जा रहा हूं, तो कहां लगेगा Friction, उसके जस्ट अपोजिट। बस ये पूछना है आपको, कभी भी किसी भी बॉडी को आप खिसका रहे हो, कभी भी दो बॉडी के जो Friction पूछना है तो भैया कोई भी एक बॉडी दूसरी बॉडी से पूछेगी, क्योंकि ये इसको Friction प्रोवाइड करेगी, तो ये इससे पूछेगी किधर, इसने बता दिया भैया मैं इधर जा रहा हूं, दैट्स इट, फिनिश। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। Let me click this part. A block B moves with the velocity v on the plank P moving with velocity 2v in the same direction to make the concept to be little bit difficult. ठीक है, दैट्स इट। यही मेरा ऑब्जेक्टिव था, थोड़ा सा डिफिकल्ट किया जाए। तो भैया जो रिलेटिव के वेलोसिटी के हिसाब से वो मैं आपको सारा समझा देता हूँ। पहले यहाँ पर आप कॉन्सेप्ट कॉन्सेंट्रेट करो। कॉन्सेंट्रेट आपने कर लिया, आपने इस चीज़ को समझ लिया, तो ये सब जो लिखित बातें ये भी आपको आराम से समझ में आ जाएंगी, बस कॉन्सेंट्रेट करो। सर पॉइंट ये था, जो ब्लॉक था और जो प्लैंक था उन दोनों को ओवरऑल सिस्टम को सेपरेट करो और उनसे पूछो किधर किधर जा रहे हैं। इसने बोला भैया मैं तो वी वेलोसिटी से इधर जा रहा हूँ आगे, इसने बोला भैया मैं तुझसे दुगनी वी वेलोसिटी से आगे जा रहा हूँ, तो क्या इनके बीच में रिलेटिव मोशन हो गया? बिल्कुल हो गया। अब आप इसको फील करो दोबारा से, फील क्या करो, फील ये करो, आप बस ये समझो ब्लॉक प्लैंक के हिसाब से स्लो चल रहा है, प्लैंक ज्यादा तेज जा रहा है। तो मैंने आपसे क्या बोला, आपको बस पूछना है, अगर ब्लॉक ने प्लैंक से पूछा किधर, भैया आप किधर जा रहे हो, तो प्लैंक ने ब्लॉक को क्या बोला, भैया मेरी वेलोसिटी ज्यादा है तो तेरे हिसाब से, तेरे रिलेटिवली अगर मैं देखूं तो मैं आगे जा रहा हूं, खत्म। उसने बोला अच्छा आप आगे जा रहे हो, ठीक है, तो where I am going to apply the friction, where I am going to apply the friction, very simple, I am going to apply, I am going to provide you the friction in opposite direction. And दो सरफेस के बीच में, दो सरफेस के बीच में जब भी Friction देखोगे तो आपको Friction की वैल्यू हमेशा सेम मिलेगी। इसको एफ बी इसलिए बोला है, this is the friction force provided by the block to plank, that's it. एक मतलब दो, दो सरफेस है, अगर आपने एक के रिलेटिवली इसका निकाल लिया तो आपको उसको इस पे क्या Friction लग रहा है वो निकालने की जरूरत नहीं, उसके जस्ट अपोजिट होगा, बात खत्म। बिकॉज ये न्यूटन का थर्ड लॉ है। फॉर एवरी एक्शन, मतलब ब्लॉक ने प्लैंक पे एक एक्शन लगाया उसके अपोजिट खींचने का, there is an equal and opposite reaction. तो भैया प्लैंक भी ब्लॉक को रहने नहीं देगा, प्लैंक भी अपनी Friction की हेल्प से ब्लॉक को बोलेगा तू मेरे साथ चल यार।
भैया प्लैंक ज्यादा तेज जा रहा है, ब्लॉक उस पर पड़ा हुआ है, प्लैंक ज्यादा तेज जा रहा है। आप सोचो प्लैंक अगर तेज जा रहा है तो क्या ब्लॉक नहीं उसके साथ चला जाएगा थोड़ा थोड़ा? यस। और वो क्यों जाता है? देखो उसका एक एग्जाम्पल लेता हूँ, प्रॉपर एग्जाम्पल तो नहीं मिलेगा, लेकिन let me take few elements. अगर मैं एक फ़ोन लेता हूँ, उसके ऊपर एक ब्लॉक रखता हूँ, मैं अगर नीचे के प्लेटफॉर्म को आगे ले जा रहा हूँ तो क्या ये ब्लॉक उसके साथ आगे जाएगा? भैया देखो बिल्कुल जा रहा है, चला गया। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इनके बीच में Friction है। हाँ वो Static friction है। अब मैं बोलूँ कि इसको भी आगे खिसका रहा हूँ और इसको ज़्यादा तेज खिसका रहा हूँ, तो क्या दोनों साथ में जाएंगे? ट्राई करते हैं, इसको भी खिसका रहा हूँ, उसको, अरे तब भी जा रहा है। और ये कौन लेके जा रहा है? इसका मतलब है इस ब्लॉक पे इस फोन ने आगे की तरफ Friction लगाया होगा, तभी तो ब्लॉक आगे गया होगा, तभी तो ब्लॉक आगे जाएगा। And this is because of friction only. तो that is a very basic concept that I want to show you. और एक ये एक बार में नहीं आता पूरा, पहली बता दूं कॉन्सेप्ट ऐसा नहीं है एक बार में पूरा पूरा एकदम आप हर बार, बट अगर आप ये लॉजिक बना लो दिमाग में किधर वाला, ब्लॉक ने प्लैंक से पूछा किधर, प्लैंक ने बोला भाई रिलेटिवली मेरी वेलोसिटी ज्यादा है, मैं तो आगे जा रहा हूं। उसने बोला अच्छा तू आगे जा रहा है, अच्छा बोला, उसके अपोजिट लगा दिया, और उसके न्यूटन का third law, for every action equal opposite reaction, खत्म कहानी। Then you don't need to do any kind of complicated analysis which is provided in the book. You don't need to do. आपका लॉजिक क्लियर हो जाएगा। अच्छा एक और Friction लगा हुआ है पीछे इसके, इस पे क्यों लगा? क्योंकि देखो ग्राउंड Static है, प्लैंक कहीं तो रखा होगा, ग्राउंड Static है। अब अगर प्लैंक ग्राउंड पे ऐसे आगे जा रहा है, आप सोचो प्लैंक ग्राउंड पे आगे जा रहा है, तो भैया ग्राउंड ने प्लैंक से क्या पूछा किधर, उसने प्लैंक ने ग्राउंड को क्या बताया भैया मैं तो आगे जा रहा हूं, तो ग्राउंड ने प्लैंक पे कहां Friction लगाया होगा, उसने क्या बोला होगा अच्छा अपोजिट, खत्म। हमेशा ध्यान रखना कि Friction उसी जगह लगता है जैसे आपसे पूछा किधर, वो पूछता है किधर, जैसे ही आपको किधर पता लग गया उसके जस्ट अपोजिट, दैट्स इट। इतना काम करना है, यही सारी कहानी यहाँ लिखी हुई है और कुछ नहीं। बट आपने फील कर लिया तो आपको कहानी की जरूरत नहीं, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ। Block seems to move left, ठीक है, block seems to move left, sorry आपके रिस्पेक्ट में लेफ्ट, पर किसके रिस्पेक्ट में? प्लैंक के रिस्पेक्ट, क्योंकि ब्लॉक की जो वेलोसिटी v है, block seems to move left with respect to plank, so frictional force FB act on the right to the opposite of relative direction of block. कितना पढ़ते पढ़ते मन खराब हो जाता है, इससे अच्छा क्या करो, पूछो किधर। तो ये बुक की जो थ्योरी है, सुपर टफ क्वेश्चन है एडवांस के, जेई के और जेई मेंस और नीट के, तो आपको बहुत ही आसान लगेंगे एक बार आपने ये फीलिंग बसा ली किधर वाली, दैट्स इट। प्लैंक के लिए बिल्कुल सेम कहानी है। मैं कॉन्टैक्ट सरफेस में प्लैंक ने उससे क्या पूछा, किधर, दैट्स इट। प्लैंक किधर जा रहा है, राइट साइड में जा रहा है, मतलब आपके व्यू में राइट साइड में जा रहा है, चेक करो। At the contact surface with the block, friction force will be opposite and equal to FB. At the contact surface with the ground, the friction force FB opposite to the motion of the plank.
ग्राउंड को भी पता लग रहा है, ग्राउंड तो बिल्कुल जीरो वेलोसिटी उसके हिसाब से भी आगे जा रहा है तो उसने भी पीछे लगा दिया। ब्लॉक के हिसाब से भी ये प्लैंक आगे जा रहा है तो ब्लॉक ने Friction पीछे लगा दिया। दैट्स इट, दैट्स इट, इतना ही कहानी। और ये बड़ा हाई लेवल Friction है, इतना आसान वाला नहीं है। अभी हम सिंगल बॉडी का पहले अच्छे से कर लेंगे तो ये डबल बॉडी वाला तो बहुत से करेंगे विच इज रिलेटिव वेलोसिटी। लेकिन मैं आपको कहीं ना कहीं थोड़ा अनकंफर्टेबल फील कराना चाहता हूँ ताकि आप वो एक बार थोड़ा सा उसमें फील करने लग जाओ, सो दैट जब ईजी क्वेश्चन आएंगे ना, अभी मैं ईजी क्वेश्चंस और ईजी बहुत सारे एग्जाम्पल लेके चलूँगा तो आपको मज़ा आएगा, आपको लगेगा यार ये तो बहुत आसान है, बहुत ज़्यादा आसान है, ठीक है। तो ये थोड़ी सी मेहनत लगती है इस पर, लेकिन that is very very important इसलिए, ठीक है। तो हमने काफ़ी एक अच्छी कॉन्सेप्ट को सीख लिया। अब बात आती है फ्री बॉडी डायग्राम की। फ्री बॉडी डायग्राम पे मैंने एक लेक्चर वैसे अलग से लिया हुआ है, बट स्टिल डी एल एम का लिया था अगर आपको याद हो तो, but still I want you to give the understanding of the free body diagram for static friction. अब क्या अंडरस्टैंडिंग है उसको फील करते हैं। Where F is the applied force and F small f, small f हमेशा Friction के लिए यूज करना, is the friction force, m is the mass of the object and g is the acceleration due to gravity. ये नॉर्मल लेक्चर्स हैं वो क्लियर रहने चाहिए। न्यूटन Laws of motion लगाता हूँ। Static friction के केस में एक्सेलरेशन आपका जीरो होना चाहिए, इंपॉर्टेंट। अगर बॉडी मूव नहीं कर रही है तो क्या होगा, ठीक है। अगर बॉडी मूव नहीं कर रही तो भैया फोर्सेज आपकी हर डायरेक्शन से क्या हो जानी चाहिए, बराबर। ये मैंने एफ एक्स एफ आई कर दिया। अब यहाँ पर देखते हैं भैया फ्री बॉडी डायग्राम मैंने आपको कैसे सिखाया है, अगर आपको याद हो तो, याद नहीं है तो मैं कुछ नहीं कर सकता, पर याद है तो मज़ेदार, ठीक है। Let me check this part. एक ब्लॉक रखा हुआ है ग्राउंड पे, अब उसका जो वेट होगा वो किधर एक्ट करेगा सर, वो हमेशा डाउनवर्ड एक्ट करेगा। अब देखो मैं इसी ब्लॉक को क्या बना रहा हूँ, इस ब्लॉक को मैं एक पिद्दी सा पार्टिकल बना रहा हूँ। अगर आपने मेरी डी एल एम टी क्लास नहीं करी तो ज़रूर कर लेना, उसमें मैंने फ्री बॉडी डायग्राम बहुत प्यारा सिखाया है। मैं कह रहा हूँ कि भैया इस संसार में कोई भी बॉडी या पार्टिकल में डिफरेंस नहीं है, सिर्फ देखने का एक नजरिया है। तो मैंने इस बड़े से ब्लॉक को एक छोटा सा पार्टिकल बना दिया। मैंने कहा भैया इस पार्टिकल की कंडीशन ये है कि इसका एक वेट लग रहा है डाउनवर्ड, क्योंकि इसका मास है इसलिए इसका वेट लग रहा है W which is equal to M G downward direction, ठीक है। अगर ये वेट डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है तो भैया को जो ग्राउंड है वो उसको कहीं ना कहीं बैलेंस कर रहा होगा, बिल्कुल कर रहा होगा। सर वो कैसे बैलेंस कर रहा होगा, वो नॉर्मल रिएक्शन देके, दो सरफेस की जो नॉर्मल रिएक्शन होता है उससे बैलेंस कर रहा होगा, और फॉर श्योर ये एन की वैल्यू डब्ल्यू के बराबर होगी, क्योंकि इस डायरेक्शन में और कोई फोर्स ही नहीं है। और अगर आपने यहां पर फोर्स लगा दिया तो ऑब्वियसली इस फोर्स को अपोज करने के लिए इस सरफेस से एक Friction force आएगी, अब पॉइंट ये आता है Friction force कितनी होगी। सर वो डिपेंड करता है आप इस ब्लॉक पे मोशन देने वाले हो या नहीं देने वाले। सपोज ब्लॉक Static है, ब्लॉक तभी Static हो सकता है जब ये फोर्स और ये फोर्स बराबर हो, क्योंकि ये तो हमेशा बैलेंस में है, और ये फोर्स और ये फोर्स तब बराबर होती है Static में। Static में एफ मैक्स की वैल्यू बता सकता हूँ कि मैक्सिमम कितनी हो सकती है Static के केस में, या इसको Limiting Friction कहते हैं, which is mu S into N. N आपको पता है डब्ल्यू के बराबर है, वैल्यू पुट करोगे म्यू एस की वैल्यू दी होगी, आपने Friction निकाल लिया। बट अगर बॉडी मूव कर रही है तो भैया तब Kinetic Friction आ जाता है केस में, which is equal to mu K into N, लेकिन तब बॉडी मूव कर रही होगी। तो भैया क्या क्या केसेस लिए जरा एक बार ध्यान से देख लो। अगर मैं एक Static friction केस लेता हूँ जहां पर एक्सेलरेशन नहीं है, तो फोर्स इन वाई डायरेक्शन जो कि मैंने आपको बता दिया एन और डब्ल्यू बराबर होंगे, and force in X direction, इसका मतलब Friction force और फोर्स दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। यही चीज़ में बताई गई है, दैट्स इट, इसके अलावा और कुछ नहीं है, ठीक है। इसको मैं हटा देता हूँ अपनी थ्योरी को, ठीक है, दैट्स इट, इतना बताया गया है। इसको थोड़ा साइड खिसकाता हूँ ताकि अलग जगह पे आ जाए। और अगर ऐसी कहानी है तो आपकी जो Friction की फोर्स है, मतलब ये एफ मैक्सिमम केस में, पहले बता दूँ ये मैक्सिमम केस में, ये मैक्सिमम था, यहाँ पर जो मैं बता दूँ ये वाला पॉइंट जो मैक्सिमम वाला है तभी होगा, ये मैंने यहाँ लिखा था, और ये नोट्स में आपको हैंड रिटन अलग दे दूंगा, इसलिए टेलीग्राम पे भी ज़रूर कनेक्ट हो जाओ, इसलिए मैंने बताया था आपको, ठीक है। तब जाके Friction की फोर्स आती है। अब अपने पास आ गए बहुत सारे क्वेश्चंस, पर ये क्वेश्चन हम तभी सॉल्व करेंगे जेई की क्वेश्चन, जितने भी जेई के नीट के जितने भी सिंपल से डिफिकल्ट लेवल के जितने क्वेश्चन सारे के सारे मैं सॉल्व कराऊंगा, but first we need to complete some of the part. और जितने भी क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक वाले के करा रहा हूँ, क्योंकि फिल इन द ब्लैंक वाले क्वेश्चन आजकल काफ़ी पॉपुलर हो जाते हैं, ठीक है। तो पहले मैं क्या कराता हूँ, पहले मैं आपको कुछ बेसिक लेक्चर का एक सीरीज कंप्लीट कराता हूँ, उसके बाद मैं आपके सारे न्यूमेरिकल कराता हूँ इन आवर नेक्स्ट लेक्चर, ठीक है। एंड एक और खुशी की बात, जो लोग अभी इलेवेंथ वाले हैं, जो अभी भी एंटर कर रहे हैं, जिनको अभी भी सीखना है, वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि उनको कौन सा लेक्चर चाहिए, ठीक है। जो ट्वेल्थ वाले हैं वो भी मुझे कमेंट में बताएं उनको कौन सा लेक्चर चाहिए, जो ड्रॉपर है वो भी मुझे बताएं कमेंट में कि उनको कौन सा लेक्चर चाहिए, तो हम उसको प्रायोरिटी पे लाने का ट्राई करेंगे, क्योंकि अभी मैं इलेवेंथ की सीरीज़ की स्टार्टिंग और ट्वेल्थ की सीरीज़ की स्टार्टिंग दोनों पैरेलली करूँगा, ठीक है। तो उसमें मज़ा आएगा। ये तो थोड़ा सा ऐसा पार्ट है कि जो इंपॉर्टेंट बहुत है, इसलिए इसका मिडिल पार्ट लिया है, ताकि आपको ऐसे इंटरेस्टिंग लेक्चर भी मिलते रहे। जो लोग थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं उनको कई बार Friction चाहिए होता है, उनको Friction ये एक फंडामेंटल के हिसाब से बता दी, ठीक है। This is another part. But app में आपको जब रेगुलर क्लासेस चाहिए होंगी प्रॉपर तरीके से, and right now it's absolutely free, you just need to discover that amazing feature जो मैंने आपको यहाँ पर दिखाया, ठीक है, उन्हीं को आपको डिस्कवर करना है, ठीक है। That's it. So we'll meet in our next class. I am Akash Tyagi from IISc Bangalore and keep imbibing, but understand, मेरे साथ कनेक्ट हो जाना टेलीग्राम पे ज़रूर। टेलीग्राम पे जाना है आपको, क्या ढूंढना है, Embibe JEE, that's it. या फिर इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाओ, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक भी मिलेगा और ऐप का लिंक भी मिलेगा, दोनों क्लिक करके डाउनलोड जरूर कर लेना। Take care, bye bye.
Keep imbibing. We believe in you.